Hi good morning students, welcome to IAIT smart learn. आज मैं आपको ट्वेल्थ केमिस्ट्री का चैप्टर एट का भाग टू बताने जा रहा हूँ। भाग वन मैंने बता दिया है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। यहाँ पे आप सारे सब्जेक्ट की तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पीतल का मुख्य अवयव होता है, तो पीतल का मुख्य अवयव जो है वो आपका होता है सी यू तथा जेड एन, इसलिए आपका राइट ऑप्शन जो है वो हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि संक्रमण धातुओं की पूर्ण श्रेणियां होती है, तो संक्रमण धातु की पूर्ण श्रेणियां जो होती है वो होती है आपकी तीन, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन से तत्व परिवर्ती संयोजकता दर्शाते हैं। तो प्रतिवर्ती संयोजकता जो है वर्ग थ्री से ग्यारह तक के तत्व जो है वो दिखाते हैं, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम पंक्ति का संक्रमण तत्व नहीं है। तो संक्रमण तत्व जो है एमजी नहीं है, मैग्नीशियम नहीं है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि संक्रमण तत्व है, तो संक्रमण तत्व जो है आपका डी खंड के तत्व को संक्रमण तत्व कहा जाता है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन क्षारीय भूमिज तत्व है। तो क्षारीय भूमिज तत्व जो है आपका सोडियम है, इसलिए राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ग्रुप के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है। तो संक्रमण तत्व जो है डी ब्लॉक के तत्व को कहा जाता है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि प्रथम संकरण संक्रमण श्रेणी के तत्वों में घनत्व में वृद्धि होती है। तो घनत्व में वृद्धि जो होती है वो एस सी से एन आई तक होती है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कॉपर का वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। तो कॉपर का वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है वो आपका हो जाएगा थ्री डी पर पावर टेन और फोर एस पर पावर वन, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि लैंथेनाइड का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। तो लैंथेनाइड का जो है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो हो जाएगा आपका वो हो जाएगा X C N minus two F to the power one minus fourteen into N minus one into D one N S two. तो ये आपका राइट ऑप्शन जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि घंटा धातु मिश्र धातु है। तो ये जो है आपका कॉपर प्लस एस एन की है, इसलिए आपका जो है राइट ऑप्शन हो जाएगा B, C U plus S N. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि थ्री डी श्रेणी में कौन सा तत्व परिवर्ती संयोजकता नहीं दर्शाता है? तो प्रतिवर्ती संयोजकता जो है आपका नहीं दर्शाता है, वो है आपका जेड एन, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा डी, जेड एन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि लैंथेनाइडों की सामान्य ऑक्सीकरण अवस्था होती है। तो सामान्य ऑक्सीकरण अवस्था जो होती है आपका वो होता है प्लस थ्री, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एक्टिनाइडों की अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था होती है। तो ऑक्सीकरण अवस्था जो होती है वो होती है आपका प्लस सिक्स, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्रोमियम कार्बोनिल में क्रोमियम का ऑक्सीकरण अंक होता है। तो इसका ऑक्सीकरण अंक जो होता है वो जीरो होता है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित संक्रमण धातु आयन जिसका चुंबकीय आघूर्ण अधिकतम होगा उसके बाह्यतम कक्षा का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा वो आपका हो जाएगा three D to the power five, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ढलवा लोहा में कार्बन परमाणु की प्रतिशत मात्रा पाई जाती है। तो ढलवा लोहा में जो कार्बन परमाणु की प्रतिशत मात्रा पाई जाती है वह है जीरो पॉइंट फोर प्रतिशत। यहाँ पे पॉइंट छूट गया है, ध्यान दे लीजिएगा, इसलिए राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व कमरे के ताप पर द्रव है। तो कमरे के ताप पर जो द्रव होता है वो है आपका एच जी, इसलिए राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन नेसलर अभिकारक के साथ पीला या भूरा अवक्षेप देता है। तो भूरा अवक्षेप जो देता है वो है के आई, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि S three T I plus four तथा जेड एन प्लस टू का चुंबकीय आघूर्ण होता है। तो चुंबकीय आघूर्ण जो होता है ये शून्य होता है, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन संक्रमण धातु का आयन अनुचुंबकीय है। तो संक्रमण धातु का अनुचुंबकीय जो है वो जेड एन प्लस टू हो जाएगा, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में एम एन की आयनिक त्रिज्या किसमें सबसे कम होती है। तो आयनिक त्रिज्या जो है वो के एम एन ओ फोर में होती है सबसे कम, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कौन सी धातु का नाइट्रेट की उष्णीय विघटन होने पर रंगहीन गैस मुक्त करता है। तो रंगहीन गैस जो मुक्त करता है वो आपका है H G N O three whole twice, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि निम्न में से किस धातु का क्वथनांक न्यूनतम होता है? तो आपका एच जी का जो क्वथनांक है वो न्यूनतम होता है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस धातु का घनत्व न्यूनतम अथवा सबसे कम होता है? तो सबसे कम जो होता है वो एस सी का होता है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि डी कक्षकों के तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन रखने वाला समूह है। तो अयुग्मित रखने वाला समूह जो है वो सी आर थ्री प्लस और सी ओ टू प्लस है, इसलिए राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस तत्व में फोर एफ ऊर्जा स्तर क्रमिक रूप से भरता है? तो फोर एफ ऊर्जा जो है क्रमिक रूप से भरता है आपका लेंथेनाइड में, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हमेशा स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने वाला धातु है। तो हमेशा स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने वाला जो धातु है वो है सोना, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सीई के अलावा अन्य लेंथेनाइड तत्वों के कौन ऑक्सीकरण अवस्था अस्थायी है? तो ऑक्सीकरण अवस्था जो अस्थायी है वो प्लस थ्री है, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि <clears throat> निम्न में से किस धातु का घनत्व अधिकतम पाया जाता है? तो अधिकतम जो घनत्व है वो आपका एच जी का है, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस धातु की ऑक्सीकरण अवस्था अधिकतम होती है? तो ऑक्सीकरण अवस्था जो अधिकतम होती है वो होता है आपका ओ एस का, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डी ऑर्बिटल का आकार होता है। तो डी ऑर्बिटल का आकार जो होता है वो डबल डम्बेल होता है, इसलिए राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एस ऑर्बिटल का आकार होता है। तो एस ऑर्बिटल का आकार जो होता है आपका गोली होता है, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थ्री डी संक्रमण श्रेणी में अपवाद है। तो थ्री डी संक्रमण श्रेणी में अपवाद जो है वो सी आर तथा सी यू है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि निम्नलिखित में रेड लेड कौन है? तो रेड लेड जो है आपका P B three O four है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन आएगा ए। इस तरीके से मैंने आपको चैप्टर आठ का Part-2 भी कंप्लीट करा दिया है। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।